जैसा कि हम सब जानते हैं पूरी विश्व में मक्का के बाद सबसे जादा उगाई जाने वाली फसल है गेहूं की फसल तो इसकी अच्छी पैदवार के लिए अधिक पैदवार हो उसके लिए विज्ञानिक तरीके से खेती करना बहर ज़रूरी है धान की फसल के बाद किसान गेहूं की खेती करते हैं ऐसे में ज़रूरी है कि खेतों की अच्छी से जुताई की जाए मिट्टी भुरभुरी हो जाने के बाद ही गेहूं की बुआई करनी चाहिए रोटावेटर से जुताई करने पर खेत एक बार में ही पूर्ण रूप से तयार हो जाता है गेहूं की बुआई के लिए उप्योक्त समय नरधारन कर लेना चाहिए और खेत में नमी की मात्रा भी चेक कर लीनी चाहिए जसे के गेहूं का अंकुरण अच्छी तरह से हो सके गुआई कर सकते हैं गेहूं के लिए सबसे जो उप्यूक्त मिट्टी है वो आपका हलकी दोमट बलवाही जमीन होना चाहिए ऐसे तो भारी मिट्टी में भी जमीन में भी इसके खेती और उपज बढ़ियां होता है तो पहले हम लोग इसको खेत को चाहे तो देशी हल से या फिर जिनकिसान के पास ट्रैक्टर उपलब्ध है वो दो बार तिन वार छी तरह से खेत को जुताई कर लें पाटा चला लें और खेत सिचाई के लिए जो है एक तरफ कोई एक तरफ थोड़ा स्लोप बना लें ताकि आप उनको सिचाई में सुविधा हो समय पर जो बुआई किया जाता है जिससे एक नेवंबबर से थीनवंबर तक तो उसमें हम लोग 20 कतार अकतार के दूरी रखते हैं नोद से बुआई करते हैं तो एक कुटनल भी करते हैं सो किलोंग्राम अधिर घ्कटेयर होना चाहिए और अगर 공म से बुआई करते हैं यदि खेत में बीज की अंकुरण शमता कम है तो बीज का प्रियोग सामान्य दाना 125 किलोग्राम प्रती हेक्टेर तथा मोटा दाना 150 किलोग्राम प्रती हेक्टेर की दर से प्रियोग करना चाहिए. पहले तो बीज को फुफुन नासी से उप्योग करना चाहिए अगर बीज की अगर वेस उप्छलब नहीं है तो क्रवन्डजीम नाम फुफुन नासी है वही मात्रा बीज की दर से उप्चाः करना चाहिए. क्लोरी पारिफास नाम का जो एक कितना सक होता है वो उससे भी बीज उपचार करते हैं ताकि जो खेत में बीज लगने के बाद दीमक कपर को थोड़ा कम हो गेहूं में धार्खन के कंडिशन में कम से कम छो सिचाई का जरूत होता है अगर 6 सिचाई है तो आपका गेहूं का फ़सल का उत्पादन बढ़ियां होगा तो सबसे पहला जो सिचाई है वो क्राउण रूट इनिस्स эти यानि कि कि आगे फिर 20-20 दिन के अंतराल पर जैसे शुरू में 20-25 दिन पर पहला सिचाई हो, उसके बाद 40-45 दिन पर दूसरा सिचाई, फिर 60-65 दिन पर तिसरा सिचाई, फिर 80-85 दिन पर चवथा सिचाई, और पांचमा सिचाई जो है 100-105 दिन और फिर लास्ट सिचाई जो है 115-20 इनके आसपास कर देना चाहिए, और यह ध्यान देना चाहिए कि सिचाई हलका हो, अधिक पानी जमाना हो, हलका मित्टी में हम लोग 6 cm सिचाई करते हैं, और अगर भारी मित्टी है, तो उसमें हम लोग 8 cm अनुसंसा है, उसमें सिचाई कर देने का, सबसे यह महत्वपुर् को सिचाई करने में आसानी हो.